हेलो गाईज वेलकम टू आवर यूटूब चैनल सुप्रीम सिक्स्टी इंस्टिटूट मैं विकास सर गाईज आई होप आप लोग ठीक होंगे प्राय अच्छी चल रही होगी आज हम लोग रियक्शन मेकनिजम के वीडियो के सिरीज में गाईज दूसरा लक्चर आड़ करने वाले हैं उसी से रिलेटेड अगला लक्चर आड़ करेंगे इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिटूशन रियक्शन बहुत ही इंपॉर्टन रियक्शन है जो हर साल एक्जाम में कहीं न कहीं आता रहता है तो फाइनली आपको थोड़ा सा और प्रिपेर रहना पड़ेगा और अवेर रहना पड़ेगा गाईज ये बहुत ही इंपॉर्टन पार्ट होता ठीक है इलक्ट्रोफिलिक एरोमर्टिक सब्सिटूशन रियक्शन लास्ट टाइम में जब हम लोगों ने शुरू खतम किया थ सबसे पड़ा अवेर पूरा पूरा आपको रिवियू देता हूँ अब तक या क्या-ki-ाम लोगों पढ़ के है Jewish सबसे पहला ऑन लोगों ने पड़ा रिक्ट्रोफिलिक एडिशन रिक्शन में हम लोगों ने वहाँ पे SBR का अडिशन अलकीन और अलकाइन पे किया है गाईज दूसरा हम लोगों ने पढ़ा फ्री रेडिकल अडिशन रियक्शन जहां पे हम लोगों ने पराक्साइड इफेक्ट पढ़ा कांजूगेट डाइइन पे अडिशन पढ़ा गाईज यह सब रेक्शन हम लोग प्रीविएस वीडियो में कबर कर चुके हैं हम लोग उन्हें सब्स्टिटूशन रियक्शन सीरीज में इलक्ट्रोफिलिक सब्स्टिटूशन को खतम करके दूसरे सब्स्टिटूशन पर आ गए थे Electrophilic Aromatic Substitution पर वापता आ गया थे थारी Electrophilic Aromatic Substitution क्या होता है यहाँ पर हमने थोड़ा सा आपको रिव्यू दिया था वहाँ पर यह यह Electrophilic Aromatic Substitution reaction shown by aromatic compound यानि सबसे पहली बात हम लोग करेंगे कि aromatic compound जो होते हैं वो यह reaction शो करते हैं aromatic compound अगर यह reaction शो करते हैं तो सबसे पहले you have to know कि aromatic compound कौन होते हैं तो हम लोग इसके बारे में भी पड़ चुके हैं aromatic compound, benzene, benzenoid और benzene related hour base structure जो हकल साब ने suggest किया था कि जिसमें 4N प्लस 2P electron हो और कुछ benzene जैसी प्रॉपरटी उसमें resemble होते हैं उस तब क्या होते हैं, aromatic compound ऐसी बहुत सारी बाते हम लोगों ने last video में खतम किया है तो आज हम लोग reaction के point आप भी उसे बात करेंगे कौन से reaction, electrophilic aromatic substitution reaction बात करें, electrophilic aromatic substitution reaction जिसे in sort लिखते हैं EAS electrophilic aromatic substitution symbolically guys, ऐसे भी represent करते हैं AR means aromatic E substance for electrophilic S for substitution aromatic electrophilic substitution यानि exam में आपको ये पूरी language दिखी मिल सकती है या केवल ये ही लिखा मिल सकता है या something like this तो electrophilic aromatic substitution fine, aromatic compound शुरू करते हैं कुछ examples इस बात को शुरू करते हैं जैसे aromatic compound में सबसे पहला क्या आता है? benzene ठीक है? benzene देखती समय में आता है कि benzene ही पहला aromatic compound जिसके बारे में हम लोगों ने जाना था अगर benzene की reaction कोई electrophile मैं general electrophile ले लता हूँ जिसे मैं E बोल रहा हूँ कोई general electrophile अगर benzene से कोई electrophile react करता है तो क्या करेगा electrophile? benzene पहएड हो जाएगा? substitute हो जाएगा? fine? तो कुछ product ऐसा बनाएगा कुछ ही आपका product आएगा कुछ ही ये product आएगा अच्छा आप ये electrophile आपके बदलते रहेंगे अगर benzene के साथ reaction हो तो benzene के साथ ये जैसा electrophile होगा वैसा आपका यहाँ product आता रहेगा अगर electrophile CL हो गया तो ये chlorobenzene बन जाएगा अगर electrophile आपका NO2 हो जाएगा तो ये nitrobenzene बन जाएगा अगर ये SO3 हो गया तो ये sulfonic acid बन जाएगा benzene sulfonic acid इसे पढ़ेंगे अगर यही BR हो गया तो bromobenzene बन जाएगा अगर CS3 plus हो गया तो ये methylbenzene या toluene बन जाएगा यानि guys हमें ये समझ में आया है कि benzene के साथ अगर कोई electrophile react करता है तो वो electrophile क्या करेगा benzene पे लग जाएगा और mono substituted benzene product बनेगा mono substituted का मतलब क्या है benzene पे कोई एक substituence लगा हो ठीक है अब वो mono substituted जो है जैसे जैसा जैसा electrophile बदलता जाएगा वैसा ये product बदलता जाएगा अब हम कुछ reactions के साथ इस बात को और बहतर understand करते हैं इसे note कर लिजिए उसके बाद हम लोग पहला reaction पढ़ेंगे electrophilic aromatic substitution reaction का that is halogenation of benzene electrophilic substitution reaction में हम लोग बहुत ही basic reaction से शुरू कर रहे है that is halogenation of benzene halogenation of benzene मतलब benzene पे halogen का substitution जैसे अब ये benzene है benzene पे हमने यहाँ पे CL2 लिया chlorine लिया in presence of FeCl3 FeCl3 एक Lewis Acid होता है इसका role क्या इस reaction में अब ये mechanism में समझेंगे finally जब ये दोनों आपस में react करेंगे तो chloro benzene as a product आएगा let's see the mechanism कि ढब बैसे से बाढ़ खाल वी फ समया ये है घ्थ SULझ में नाई है तो प्रहा फ्रूंट ऊव प्रूं तो खacji तो आले है 墊ने पोती आढ़ा और आपसे रख़ You अबिन्टिन्टिन्ग्स गाइज मेकनिजम इन्वालवेशन हम लोग देख रहे हैं स्टेप वन क्या होगा स्टेप वन डाट इस फॉरमेशन आफ एलेक्ट्रोफाइल गाइज इस रियक्शन में जो एलेक्ट्रोफाइल जनरेट होता है वो पहले स्टेप में होगा CL2 को मैंने ऐसे लिखा और FeCl3 हम जानते हैं क्या यह लूइस एसिड है लूइस एसिड क्या करेगा क्लोरीन के आयोनाईजेशन को फास्ट कर देगा ऐसे CL प्लस और CL माइनस डिसोसियेट होना डिफिकल्ट होता है इती लिए हमें लूइस एसिड लेना पड़ता है अभी हम ल माइनस बनाएगा और CL प्लस जनरेट करेगा यानि गाईस फास्ट स्टप में आपका क्या होता है फॉर्मेशन या जनरेशन आफ इलेक्ट्रोफाइल नोट कीजिए फिर दूसरे और तीसरे स्टप के बारे में बात करते हैं स्टप वन था फॉर्मेशन आफ इलेक्ट्रोफाइल ओके पहले स्टप में CL प्लस जनरेट हो गया दूसरा स्टप है अटैक आफ इलेक्ट्रोफाइल अन बेंजीन दूसरे स्टप में क्या होगा यह इलेक्ट्रोफाइल जो जनरेट होगा वो बेंजीन पे अटैक करेगा और बेंजीन पर अटेक करने के लिए किसी पाई बांड को shift करेगा वो और वहाँ पर माइनस आएगा और प्लस आएगा उसी माइनस पर क्या करेगा एक प्रोफाइल अटेक करेगा और positive यहाँ बना रहेगा फाइन गाइज यह step ध्यार रखना यह step आपका slow step होता है slow step को आप RDS पढ़ते हो यानि rate determining step rate determining step slowest step किसी reaction का rate decide होता है वो slowest step से होता है तो यह जो अटेक आफ लक्ट्रोफाइल एरोमेटिक सब्स्ट्टूशन रियक्शन में वो slowest step होता है तो यह बनता है एक कार्वो केटाइन बनता है और इस कार्वो केटाइन की खास बात यह है कि दो पाई बांड के साथ यह proper resonance कर रहा है जड़ा देखिए यह पाई बांड अगर यहां आया तो प्लस चार्ज यहां पहुंच गया यहां पहुंच गया अगर यह पाई बांड यहां पहुंच गया और यह क्या है यह इन ही तीनूं structure का resonance hybrid है वो जो है इन ही तीनूं structure का resonance hybrid है I hope अब इस stage पर आपको resonance क्या होता है यह समझ में आता है resonance hybrid क्या होता यह समझ में आता है क्योंकि आपने chemical bonding में इस सब चीज़ों को पढ़ रखा अच्छे है से अब यह क्या है कि पूरा का पूरा मैंने डॉट डॉट नहीं दिखाया यहां से यहां तक open छोड़ दिया क्यों क्योंकि hybrid उतना ही दिखाते हैं dear students जितने में πाई बांड का movement हो पाई बांड का resonance हो अगर आप देखें हैं तो finally इस पॉजटिव चार्ज वाले कार्बन से इस कार्बन तक ही तो पाई बांड का resonance हो रहा और किसके साथ दो पाई बांड resonance कर रहे हैं with the help of positive charge तो इसी लिए हम यहां से यहां तक dot dot दिखाए हैं मतलब इस कार्बन से लेकर यहां तक resonance हो रहा है with one positive charge guys इसे sigma complex of uranium iron पढ़ते हैं okay sigma complex of uranium iron fine यानि अगर मैं बात करूँ यह आपस में क्या है एक दूसरे का resonating structure है resonance hybrid include करते हुए fine step 3 यानि last step क्या होता उसको समझते हैं removal of h plus removal of h plus क्या करेगा जैसे आप देखिए यहां से इसके बगल में यह h है अगर यह h को रिमूव कर दे तो h plus लेके जाएगा यहां पे charge negative छोड़के जाएगा और negative positive आपस में bond बना लेंगे अचा वही actually यह scene जो है मैं sigma complex के लिए मैंने आपको बता रहे है अगला step हो जाता तो यहां पर आप देखेंगे तो fecl4 minus जो है एक h यहां से capture करके hcl release करेगा और खुद fecl3 prepare हो जाएगा यानि यहां से h अगर निकला तो यहां से cl देगा hcl बन जाएगा और खुद fecl3 prepare हो जाएगा जब यहां से h निकला तो यहां पे negative charge आया यानि finally यह h यहां गया तो यह bond यहां चला आया तो एक double benzene chloro benzene अगर हम लोग बोले हैं तो यह step जो है यह fast step होगी क्योंकि stability achieve हो रही है यह बात हमें कैसे पता चला कौन से step fast कौन से step slow जो भी reaction forward direction में जाता है हमेशा stability को achieve करना चाहता है energy minimize करना चाहता है तो potential energy यार minimum होना पड़ेगा यहां पर आप देखें benzene एक aromatic compound है लेकिन जब electrophile attack करता है तो with positive charge एक non aromatic compound आता है और आप जानते हैं aromatic compound ज्यादा stable होता है non aromatic थे मतलब यह step होने के लिए maximum threshold energy barrier तक जाना पड़ेगा fine तो stability कम होती है तो आप ध्यान रखेंगे electrophilic aromatic substitution reaction में तीन step involve होंगे first step that is formation of electrophile second step attack of electrophile that is RDS and final of the step proton removal of this block guys यह तीनों step आप ध्यान रख लिजी क्योंकि हम लोग mechanism बार बार नहीं लिखने वाले है हर reaction में बदलेगा क्या जब भी कोई benzene की reaction होगी तो हर reaction में बदलेगी क्या electrophile हर reaction में electrophile अलग अलग आएगा लेकिन जो involved होगे reaction में mechanism वो यही तीन steps होंगे इसे note कर लीजे फिर आगे बढ़ता है जैसे हमने आपको halogenation से रिलेटर तीन example हमने लिखा है benzene react with br2 in presence of febr3 benzene react with br2 in presence of fecl3 benzene br2 oblique fe ध्यान दीजे कभी कभी केवल iron ही होगा iron reactive होता है इसकी बाकी मूल के साथ reaction करके generate कर लेगा febr3 fine अचा इस तरह से reaction अगर आपको दिये जाएंगे तो क्या आप reaction involved में mechanism लिखोगे वहां पर इतना time exam में नहीं होता है कि आप mechanism लिखोगे यानि एक बार basic understanding के लिए हमने mechanism समझ लिया और उसके क्या important point है कौन सा important steps है उसको understand कर लिया लेकिन हर reaction में requirement नहीं होती है कि आप mechanism से explain करो fine आपको finally एक product पूछा जाता है वही absence में देख के करना होता है तो I hope कि अब आप ये direct लिख पाएंगे अब आपको समझ में आया गया होगा कि यहां पर फी वी आर थी माइनस ब्रोमीन को capture करेगा फी वी आर फोर माइनस generate करेगा और वी आर प्लस वही बी आर प्लस ब्रोमीन बेंजीन पर टैक करेगा क्या बनेगा ब्रोमो-बंजीन तो इस केस में गाईज मैं चाहता हूं आप डारेक्ट प्रोडक्त बनाएं क्या जाएगा प्लोमो बेंजीन एक बात बिताए यहां लगे यहां लगे यहां लगे यहां क्या बेंजीन के किसी भी पोजीशन पर मेंण discharged को क्योंकि बेंजेन से में किसी भी पोजीशन पे स्वतंत्र है वह एलक्ट्रोफाइल अटैक करने के लिए ठीक है तो आप कोई पैनिक नहीं होगा कि सर आपने बियार यहां लगाया है अगर मैं बियार यहां लगा दू या बुक्स में मैंने बियार यहां दिखा भीया बात द जाए गारी प्रेड हो जाएक ओके जरा इसका भी लिखके बताईए अचा यह फीसील त्री तो क्या प्रोडक्ट बदल जाएगा कि अभी वही रहेगा अभी वही रहेगा यह बियार कैप्चर करेगा तो क्या बनाय गाए फीसील तो यहां पर होंगे वही करेगा बेंजीन पर अटाइक करेगा यानि इस केस में भी आपका प्रोडक्ट क्या आने वाला है ब्रोमू बेंजीन similarly यहाँ भी वही आने वाला है अग्याइज तो हेलोजइनेशं में हम लोगों ने इस तरह से देखा ठीक है आपिसे नोट कीजिए फिर दूसरे रियक्शन पर वापस आते हैं दूसरे दीक्संस की बात करते हैं नाइट्रेशन अब बेंजीन पहला था है hydrogenation आप बंजीन अब दूसरा है गाइज nitrogen आप बंजीन आपको sound से ही काफी हतक clarity आ रही होगी कि benzen पे NO2 का introduce होगा बंजीन पे NO2 इंट्रोडी मैं इंट्रोडीम होगा अब नोटू कैसे introduce होगा उसके लिए देखते हैं okay, guys, nitrogen आप बंजीन में फोकस करेंगे बेंजीन की रियक्षन होगी एक नाइट्रेटिंग मिक्चर से नाइट्रेटिंग मिक्चर क्या होता है कंसंट्रेट HNO3 प्लस Cंसंट्रेट H2SO4 ये आपस में रियक्ट करेंगे तो प्रोड़क्ट क्या बनाएंगे नाइट्रो बेंजीन यानि अब इतना देखते ही एक बात आपको तुरंट समझ में आ गया होगा कि इस केस में इलेक्ट्रो फाइल क्या रहा होगा NO2 प्लस फाइन अब ज़रा देखते हैं मेकनिजम क्या इन्वाल बहुत आ इस रियक्शन में उसको फोकस करते हैं इसे पहले आप नूट कर लिजिए गाइस नाइट्रेशन आप बेंजीन की मेकनिजम देख रहे हैं तो मैं बार बार वो step लिखूंगा नहीं जो हो रहा है अगर मैं यहाँ पर मेंसन कर दो step first step first अब आपको पता चल गया होगा step first में क्या formation of electrophine guys यह क्या है nitric acid यह क्या है sulfuric acid fine यहाँ पर हुआ यह है कि nitric acid पर क्या है H2SO4 का यह H plus attack करता है OH पर attack करता है तो यह OH2 plus बन जाता है और यह OH2 plus जो है अब H2O यह बेटर लीविंग ग्रूप की तरह water निकल जाएगा जो यहाँ पर water आ गया और nitrogen पर positive charge आके NO2 plus generate करेगा जिससे हम क्या बोल रहे है electrophile क्या बोल रहे है guys electrophile और यह आपका HSO4 बच गया जब यहाँ से हैस निकला conjugate base fine अब actually होता क्या है अब यह इन दोनों में एक ख्यास बात और आपको ध्यान देना है कभी कभी reactions में question में यह पूछ लिया जाता है during the nutrition which is act as a base and which is act as a acid guys यहाँ पर दोनों तो acid हम जानते हैं कि nitric acid भी acid होता है sulfuric acid भी होता है लेकिन nitration में कौन actually acid की तरह भी है किया और कौन base की तरह अब यहाँ पर आप focus करें तो nitric acid HNO3 जो है H plus accept कर रहा है और H plus acceptor क्या होता है base और H plus donor क्या होता है acid यानि यह क्या कर रहा है act as a base यह बात ध्यान रखेंगे बहुत ही important है पूछा गया exam में पूछा जाएगा है यानि nitration में HNO3 base की तरह act करता है जबकि acid act as a acid तो H2SO4 यहाँ पर acid की तरह act कर रहा है और HNO3 एक base की तरह और इस overall mechanism में क्या generate होता है NO2 plus as a electrophine अब step 2 क्या होगा step 2 अब आपको पता चल गया होगा step 2 यहाँ पे क्या होने वाला है that is slowest step means attack of electrophile अब guys मैं यहाँ पे आपको electrophile और उसके iranium complex बना के नहीं दिखाऊंगा क्योंकि यहाँ पे electrophile ही केवल बदल रहा है और कुछ भी बदल नहीं रहा है fine तो वही सारे step पुराने होंगे जो हम लोगोंने halogenation के case में पढ़ा था बस यहाँ पे CL plus की जगा क्या आगया है क्या आगया है NO2 plus fine तो यह हमें पता है यह क्या step है RDS है slowest step है और finally step 3 में क्या होगा step 3 में वही conjugate base वापस आएगा जो पहले step में generate हुआ है यहाँ से H यहाँ से eliminate करेगा और वहाँ पे एक pi bond generate हो जाएगा और finally आपको nitro benzene और H2SO4 प्रिपेर हो जाएगा यह आपका क्या है major product fine तो यह आपकी overall mechanism है nitrogen आप benzene की इसे आप देख लिजिए और finally आपको ध्यान रखना है कि जब भी benzene का nitrogen होगा तो उसके लिए nitrogen mixture क्या use करेंगे concentrate HNO3 plus concentrate H2SO4 उस reaction में nitric acid एक base की तरह behave करता है H2SO4 as acid behave करता है इन दोनों acid base reaction से simply एक electro file generate होता है NO2 plus fine note कर लिजिए फिर आगे बढ़ते हैं अभी तक हम लोगों ने दो reaction देख लिया substitution में सबसे पहला hyalogenation आप benzene दूसरा हम लोगों ने देखा nitrogen आप benzene अब हम third reaction पे आने वाले हैं sulfonation आप benzene guys sulfonation आप benzene जो है वो बहुत ही important है important क्यों है ऐसा अभी हम लोग reaction के time में समझेंगे सबसे पहले समझते हैं अच्छा sulfonation आप benzene की reaction सा समझ में आ गया कि sulfuric acid जो है वो ही introduce होगा benzene ring पे लेकिन किसके mixing से ये use होगा electrophile क्या generate होगा guys सबसे ज़्यादा important जो electrophilic aromatic substitution reaction का part है वो ये है कि उस reaction में electrophile कौन सा generate हो रहा सबसे important part है ये fine जब आप electrophilic substitution कर रहे हो खासकर benzene की fine चलिए reactions लिखते हैं sulfonation मैंने बताया था कि important है अभी तक जो तीन पढ़ा उसमें सबसे important sulfonation है ऐसा क्यों है समझते हैं sulfonation आप benzene में benzene की reaction कराएंगे concentrate S2SO4 से या fuming S2SO4 से या oleum या SO3 with S2SO4 ये और और करके लिखा मतलब या तो benzene की reaction इससे होगी या तो इससे होगी या तो oleum से या तो फिर S2SO4 with S3 oleum का formula क्या होता S2 S2O7 guys अगर इन दोनों को आप mix करें तो H2 S2 O7 oleum आ जाएगा fine तो ये अलग-अलग आप ध्यान रखेंगे reacting species जो है अलग-अलग benzene से react करेंगे तो एक produce एक product generate करेंगे that is benzene sulfonic acid guys ये arrow समय में आता है ये reversible reaction का arrow है मतलब guys benzene से हम benzene sulfonic acid बना सकते हैं और benzene sulfonic acid से वापस benzene भी prepare कर सकते हैं इसलिए ये important है fine यानि ये भी question में पूछा जा सकता है which of the following electrophilic aromatic substitution reaction is a reversible reaction fine आपसन आपके सामने बहुत सारे होंगे chlorination of benzene bromination of benzene nitrogen of benzene sulfonation of benzene तो answer आपका क्या होगा sulfonation of benzene इसलिए ये important है पूछा गया exam में फिर पूछा जाएगा किसी ने किसी format में बड़े बड़े identification जो आते हैं A से B, B से C, C से D तो उसी intermediate stage में किसी भी beach वाले step में इसका use किया जा सकता fine मैं आगे आपको बताऊंगा कि phenol बनाने के लिए benzene sulfonic acid यूज़ करते हैं इसको आप NaOH के साथ fuse कर दीजिए तो phenol बन जाता है और आप जानते हैं यह नो aromatic compound of phenol कितना important derivative है fine तो इसलिए यह reaction मैंने बोला बहुत important है तो आप इसे ध्यान रखेंगे इससे note कीजिए फिर इसकी mechanism के बारे में बात करते हैं mechanism हम बात कर रहे हैं sulfonation of benzene की तो इसमें मैं आपको बात बता देना चाहरा हूँ कि क्योंकि यहाँ पर H2SO4 ही है केवल तो इसमें mixing किसी का नहीं होगा केवल किसका होगा H2SO4 का ही होगा यह H2SO4 क्या करता है self ionization करता है जो SO3 plus HSO4 minus और SO3 generate करता है इसमें important part यह है कि SO3 electrophile होता है fine कहीं कहीं इसके लिए बहुत सारी कहानिया है कहीं बोलते कोई SO3 plus होता है ठीक है HSO3 plus होता है तो generally हमने आपको बताया कि SO3 ही electrophile neutral electrophile generate होता है अगर यह option में नहीं रहा किसी question ने तब आप दूसरे option के पास जाएंगे किसके HSO3 plus fine लेकिन अगर यह है तो यह ही इसका option होगा fine दोनों होगा बिल्कुल ऐसा नहीं होगा क्योंकि यह दोनों हो नहीं सकता क्योंकि यही electrophile finally वहाँ बनेगा यानि electrophile अपने generate कर लिया अब वही बात में बोल रहा हूँ अगर मैं इसे step involve करूँ तो step 1 को ही मैं क्या बोल रहा हूँ self-ironization आप S2, SO4 step 2 को मैं क्या बोल दूँ step 2 को मैं बोल दूँँगा वही attack of SO3 कुछ इस तरह से यह bond माइनस और यह प्लस और यही प्लस क्या करेगा इस पे attack करेगा तो finally कुछ इस तरह से बन जाएगा प्लस यहाँ पे SO3 माइनस आएगा क्यों क्योंकि यहाँ पे πाई बान शिफ्ट हुआ तभी प्लस मैनस जनरेट हुआ और finally step 3 जो हम लोग देखते है अब मैं direct product लिख सकता था SO3 है लेकिन step 3 में आप देख लेंगे वही HSO4 एप प्रोटान abstract करेगा HSO4 माइनस पाई बान वापस आ जाएगा और finally water हर solution में लेवल होता है तो यहाँ से water क्या करेगा HSO4 प्लस इसको दे देगा finally आपका sulfonic acid prepare हो गया तो ध्यान रखनेंगे HSO4 का self ionization होगा जिसमें electrophile generate होगा उसके बाद दूसरे step में आपको निगेटिब चार्ज और फिर water से यहाँ पर sulfonic acid prepare हो जाएगा तो इस तरह से हम लोगों ने sulfonic acid finally ध्यान रखना आपको कि यह reversible reaction होता है fine क्यों क्योंकि यह अच्छा living group होता है अभी मैं living group बोल के आपको disturb नहीं करना चाहता अगली reaction वही है substitution by nucleophilic mechanism तो मैं living group के वारें बात करूँगा fine यानि यह important reaction आपको ध्यान होना चाहिए याद होना चाहिए कि sulfonation is a reversible reaction ओके गाईज नोट कर लिजिए इसे यहाँ पर एक potential energy versus progress of reaction का एक common graph हमने represent किया है यह किसी भी electrophilic aromatic substitution reaction के लिए एक general graph है general curve है समझते हैं actually क्या है यहाँ पर बेंजीन है बेंजीन के साथ को electrophil यहाँ interact किया तो आप देख रहे होंगे यानि बेंजीन पर अगर electrophil attack करता है यानि step कौन सा गाईज step 2 that is attack of electrophil यानि step पर electrophil attack कर रहा है तो आप देख रहे होंगे graph जो है अपने higher potential energy पर अचीब कर रहा है यानि activation energy इस case में maximum है इसी इसको क्या बोल रहा है difficult stage बोल रहा है difficult step बोल रहा है इसी को तो हम लोग ideas बोलते थे उसके बाद guys क्या होता दूसरे step में हम लोगों ने क्या किया इतनी दूर का जो distance हम लोगों ने trouble किया वहाँ पर iranium complex जो बना था iranium sigma complex उसके resonance hybrid की वज़े से थोड़ा सा graph नीचे आके slightly उपर गया फिर finally आकरी step क्या हुआ guys यहाँ से यहाँ तक का step हुआ resonance hybrid का और यहाँ से finally product formation तो यह general curve होता है जादा इसे आप seriously नहीं लेना आपको कि यह क्या होता है ठीक है यहाँ पर इसका important role नहीं है finally आप chemical kinetics में ऐसे बहुत सारे curve को पढ़ेंगे या फिर पढ़ लिया होगा fine तो इसे नोट कर लीजे फिर आगे की बात करते हैं okay guys अभी तक हम लोग लोग देख रहे थे कि मोनो बेंजीन पर अभी तक हम लेक देख रहे थे कि कोई लेक्ट्रोफाइल substitute होता है तो मोनो सब्सेट्यूटेड बेंजीन का derivative मलता है जैसे जैसे example हम लोग ने क्या क्या लिया example अभी तक हम लोग ने लिया कि अगर हाएलोजीनेशन देणी का कर रहे तो हाइलोवेंजीन बनता है मतब चाहेए ख lorsवरोबेंजीन हो या फिर ब्रोमोमी मोनोसब्सेट्ट्यूटेड बेंजीन हो भी है फिर हम लोगों ने देखा कि नाइट्रेशन करा है तो नाइट्रो बेंजीन बना फिर हम लोगों ने देखा शल्फोनेशन करा है तो सल्फोनी का इंटोड़क्शन हो गया बेंजीन पर अब हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर बेंजीन पर already कोई substituence present हो फिर क्या होने वाला यारी अगले case पर हम बात करेंगे Electroflict substitution in mono-substituted benzene वो किस तरह से होगा देखते हैं उसे हम लोग देखते हैं mono-substituted benzene पर अगर electroflict substitution होता है फिर उसमें क्या case होते है इसे अगर आप देखें तो benzene पर एक कोई G मैंने एक group मान लिया है लिख दिया हो है G is a group G कोई एक group होगा ठीक है अब वो कोई भी हो सकता है Methyl हो, Ethyl हो, OH हो, NO2 हो, CH हो, CN हो कोई भी group हो फाइन यानि G कोई क्या हो एक group हो अचा है guys जब तक G नहीं था benzene ही अके लिए था तो इलक्ट्रोफाइल किसी भी कार्बन पर अटेक करें बेंजीन जिन पर प्रोड़क्ट अइडेंटिकल आएगा लेकिन guys अब अगर mono-substituted बेंजीन है तो उसके case में इलक्ट्रोफाइल इस पर अटेक करेंगा अचा है guys एक बात तो हम हम आप उसे पूछे हैं तो आप बता पाओगे इस group के respect में ये ortho position है ये meta position है और ये पेरा position है ये बात आप जानते हों यानि अगर इलक्ट्रोफाइल यहाँ अटेक करता है तो आपको क्या मिलता है ortho isomer मिलता है ortho isomer मिलता है अगर यहाँ पे लक्ट्रोफाइल अटेक करता है तो आपको meta isomer मिलता है या आईसोमर ना बोलके मैं product बोलू ortho product मिलता है ortho product बोलता है इस पे meta product मिलता है अगर यहाँ पे लक्ट्रोफाइल अटेक करें तो आपको पैरा product मिलता है फाइन लेकिन अब हमें ये चेक करना है कि क्या तीनों मिलेंगे या वन मिलेगा इन तीनों में या टू मिलेगा इन तीनों में मतलब हमें ये अब देखना है कि इलक्ट्रोफाइल क्योंकि अभी तो इलक्ट्रोफाइल अगर यहां टैक करेगा तो कुछ हो रहाएगा मेटा पेटेक करेगा कुछ हो रहाएगा और पेरा पेटेक करेगा कोई यह प्रूडक बनेगा यानि थ्री केस आपजर्ब इन मोनो सब्स्टिटूटेड बेंजीन अब हमें यह पता करना या तीनो नहीं बनेगा मैं एक बात कंफर्म कर देता हूँ कि rarest of rare case में कि ऐसा होता है कि तीनो के amount अच्छा आता हो otherwise या तो एक बनेगा या तो दो बनेगा कौन कौन सा बनेगा अभी हम थोज दिर में बात करेंगे याई गाईज अब यह group decide करेगा यहाँ पर यह group जो है यह deciding factor होगा कि electrofile को किस position पे attack करना है आर्थो पे, meta पे या पेरा पे इस group को guys आज से हम लोग directive बोलेंगे directive या director हिंदी में आप समझते हैं इसका मतलब निर्देश अग director यानि यह group electrofile को निर्देश देगा कि अपने respect में किस position पे तुम्हें attack करना है यह group बताएगा इससे कि बटा electrofile तुम आर्थो पे टेग करोगी या meta पे टेग करोगी या पेरा पे टेग करोगी fine इस तरह से यानि हमें तीन case हो में सोचा हमने यह तीन case possible है अब कौन-कौन से case possible है उसके लिए मैं आपको कुछ suggest करता हूँ हो इसे note कीजिए फिर आगे बढ़ते हैं एक example लेते हैं उसी के corresponding आत बात को और डंग से समझते हैं यहां पर जो जी है वो गाईस क्या है ओएंच है इस पार मैंने ओएंच को fix कर दिया क्योंकि मैं डिफरेंट डिफरेंट ग्रूप के corresponding मैं चेक कर रहा चाहता हूँ कि इलेक्ट्रोफाइल किस पोजीशन पर अटेक करेगा अच्छली मेरे पास rules है मैं directly बता सकता था मैं चाहूता हूँ फ़ले एक दू ग्रूप के साथ आप समझ लेजिए ताकि याद या रटने जैसी कोई बात आपके सामने आये ना अब मैंने देखा इसे पैचाब दें फीनॉल इसका नाम होता है कैसे बूल सकते हैं भी यह आप इसे फीनॉल दूसरा नाम कार्बॉलिक एसीड बार-बार याद करने का यह तरीका है कि बार-बार लिखते रहे है फीनॉल यह उसे कार्बॉलिक एसीड पढ़ते हैं यह अब्जर्ब किया गया गया इस कि अगर फीनॉल से कोई electrophine interact होता है तो वो आर्थो और परा पे टेक करके दूब आईसोमर बनाता आर्थो और परा Meta is case में Negligible Amount में आता है यानि फिनोल के case में आर्थो प्रोड़क्ट और परा प्रोड़क्ट दो ही maximum content में उपजर्ब होते अब ऐसा क्यों हुआ इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं यानि अब हमको समझने वाले हैं कि क्या होने वाला यानि थोड़ा सा मैं प्रॉसेस बताता हूँ गाइस फीनाल को अगर आप देखें तो फीनाल के पास दो अन्शेर्ड लोन पेर है लोन पेर क्या करेगा ये लोन पेर रेजोनेंस करेगा ये लोन पेर इधर आएगा तो ये पाई बांड को इधर शिफ्ट कर आएगा तो एक रेजोनेंस स्टक्चर बनेगा गाईस जराई से आप देखिए किस तरीके से बनेगा यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा एक डबूल बांड आ जाएगा और एक पाई बांड चार्ज क्योंकि ये बैलंसी एकस्पेंड कर रही ये पाई बांड शिफ्ट हुआ इधर तो यहाँ पे एक निगेटिब चार्ज आएगा साथ में ये पाई बांड बने रहे इतना समझने चाहिए आपको पाई बांड इधर आया तो दूसरे पाई बांड को शिफ्ट किया और पाई बांड शिफ्ट किया तो यहाँ पे माइनस आया फाइनली अब क्या होने वाला है अगर आप देखें तो यह क्या करेगा अगर यह निगेटिव चार्ज यहां आए तो इस पाई बांड को फिर से रेजिनेंस कराएगा अच्छा फिर से अगर इसको रेजिनेंस कराएगा तो कुछ इस तरह से बनेगा यहां एक डबूल बांड बने गया अब निगेटिव चार्ज यहां पे आ गया और डबूल बांड ओ के साथ ह और यह पॉजिटिव ऐसे बना रहा है अब और क्या हो सकता और यह हो सकता कि यह निगेटिव चार्ज इधर जाए और इस पाई बांड को फिर से शिफ्ट फिर से अगर देखे यह निगेटिव चार्ज यहाँ आए तो यह पाई बान फर्दर ब्रेक हो जाएगा अगर पाई बान फर्दर ब्रेक हो जाएगा तो आपको फिनॉल वापस मिल जाएगा विद नो चार्ज यहाँ से यहाँ तक आप देखिए यह फिनॉल जुरुआ फिनॉल बन गया फाइनली आपके पास फाई रेजनुटिंग स्टक्चर आए फिनॉल के मैं यह रेजनुटिंग स्टक्चर क्यों बनाया हूँ क्यों क्या कैरा रहा है इसकी पीछे मैं समझाता आपको गाइज इलक्ट्रोफाइल क्या होता इलक्ट्रोफाइल इलक्ट्रोफाइल इलक्ट्रोण डेफिसेंट इस्टीज होता है इलक्ट्रोण डेफिसेंट से स्टीज होता मतलब ये इलक्ट्रोण achieve करना चाहेगा electron pair accept करना चाहेगा यानि यह वो side protect करना पसंद करेगा जहाँ electron ज़्यादा हो electron density ज़्यादा हो अब ज़्यादा देखिए गाईज यह क्या हो रहा है इस पूरे process को अगर आप observe करें finally यहां से लेके आप यहां तक के पूरे process को आप observe करें तो OH का आपको behavior समय में आएगा कि OH क्या कर रहा है तो आपको पहली बासमा में आएगा कि sir OH अपने pi band को ring में shift कर रहा है यानि electron donate कर रहा है अच्छा वो electron donate कर रहा है तो actually electron density कहां बढ़ रही है अगर आप देखें तो पहले केस में electron density इस आर्थो position पे negative charge आया और आप जानते है negative charge का मतलब क्या होता है एक unshared electron यसी पे आया अच्छा फिर से ये negative charge जो resonance किया फिर से कहां पे आया पहरा position पे आया फिर से ये negative charge another pi band के साथ resonance किया इस फिर से कहां पे आगया आर्थो पे आगया यानि और दुबारा resonance किया तो वापस phenol प्रिपेर हो गया वापस रिगेन हो गया phenol का structure यानि phenol का जो unshared lone pair है वो benzene ring में electron donate कर रहा है और वो electron donate करने की वज़े से आर्थो एंड पहरा position पे electron density increase हो रही है बात पहुंच रही है अच्छा आप बताएए ये electro file कहां पे attack करेगा benzene ring के किस position पे जहां electron density maximum होगी या minimum होगी बासमंग में आ गई होगी I hope कि अब ये electro file उसी position पे उसी site पे attack करना पसंद करेगा जहां electron density maximum होगी किस position पे आ रहा है position है यहां पे मिल रहे है आर्थो पेरा बस क्या मेटा पे electron density कभी increase होई नहीं होई ये बात हमें note करना है और इसी को अभी लिखना है अब हम एक बात generalize कर पा रहे होंगे कि जो group है यहां पे जो नहीं मने group लिखा था अब मैं उस group के लिए एक general बात बोल सकता हूँ यह बोल सकता हूँ कि कोई भी group ध्यान देजिएगा कोई भी group अगर pushing effect electron donating nature का है electron donating nature का है तो वो आर्थो पेरा directive होगा अगर कोई group electron donating group है तो वो आर्थो पेरा directive होगा इसका मतलब क्या electron donating group जो होँगे वो इलक्ट्रो फाइल को आर्थो अपेरा पोजीशन पे attack करने का निर्देश देंगे इसी वज़े से गाईज आर्थो पेरा इसोमर मिल रहा ठीक है इसे नूट कीजी फिर आगे बढ़ते ओके गाईज let's pick another example guys हमने इस बार नायट्रो बेंजीन लिया अब नाइट्रो बेंजीन को focus कीजए मतलब कि मने एक और गुरू लिया अभी तक हमने एक गुरू लिया था जिस पे हम चेक कर रहे थे कि उसे आर्थो अपैरा, इसोमर восे अब मने और ही एक random group select किया फिर उस group में मने इलक्ट्रोफाइल से जब interaction कराया तो उस group ने meta position पे इलक्ट्रोफाइल को जाने का आदेश दिया यानि meta product आया और guys इसमें एक ही product आया that is meta product आर्थो और पैरा नहीं appear होई ऐसा क्यों हुआ फिर सरीजन जानने का प्रयास करते हैं इसके पीछे की कहानी क्या है इसके पीछे की story क्या है अब फिर से हमें nitro benzene को देखना पड़ेगा और benzene पे जो NO2 लगा हुआ है इसके हरकतों को observe करना पड़ेगा जैसे अब देखिए अब NO2 क्या है एनो two ये pi warm shift करेगा अच्छा अगर NO2 pi warm shift करेगा तो ये positive यहां आएगा और ये positive को absorb करने के लिए pi warm इधर shift होगा अगर ये pi warm इहां आ गया तो ये positive कहां पे आ गया ज़ना देखिए गा आराम से देखिए गा अब ये माइनस चार्ज आ जा जागा कि वो पाई बांड शिफ्ट हुआ ये ऐसे बना रहेगा एक पाई बांड यहां उड़ा गया क्योंकि ये रिंग का पाई बांड अब ये यहां मूब किया अब इस साइड पे पॉजटिव चार्ज है क्योंकि अब जो पॉजटिव नाइटरूजन पे था वो पाई बांड शिफ्ट कर आके पॉजटिव चार्ज इस कार्बन पे लाया और ये दो पाई बांड ऐसे बने रहें अब फिर से वही रेजिनेंस का प्रासेस आगे बढ़ जाएगा ये पाई बांड यहां पहुँचेगा इस तरह से फिर से ये पाई बांड इधर आएगा positive charge यहां पहुच जाएगा फाइनली अगर आप देखें तो पाई बांड अगर ये यहां आएगा तो positive यहां पहुच जाएगा और ये negative फिर से occupy कर लेगा उस nitrogen को फाइनली आपने यहां से सुरू किया और फाइनली वहां पे आ गया यानि इसके corresponding भी आपके पास five resonating structure आए किसके nitrogen के five resonating structure आए किसके nitrogen के जब आप इसमें देखिए और electro file को देखिए किस position पर attack करना ज़्यादा favorable होगा electro file के लिए अब जड़ा देखिए electro file, electron deficient species है यह electron rich side पर attack करना पसंद करता अब NO2 क्या कह रहा है देखते हैं अब NO2 को हमने हाँ अब जर्ब किया तो NO2 bit drawing tendency का electron bit draw कर रहा है benzene ring से कैसे पिड़ा कर रहा है यह pi bar shift हुआ तो benzene के pi electron उपर की तरफ बढ़ रहे है group की तरफ बढ़ रहे है तो यह positive charge अब जड़ाब देखिए guys observe कीजिए positive charge कहा कहा आया artho पहरा artho है की नहीं आर्थो पहरा आर्थो तीन दो ही position वहाँ पे हैं अच्छते दुनों आर्थो सेमी होते है आर्थो एर्ड पहरा पोजीशन पे कौन सा चार्ज आया guys NO2 की वज़े से positive अब आप खुद सोचिए क्या उस positive पे यह positive attack करेगा इस positive position पे इलेक्ट्रो फार अटेक करेगा तो यह बिलकुल ही feasible नहीं है क्यों क्योंकि यह खुद electron deficient है और electron deficient इस साइट पे यह नहीं अटेक करेगा electron deficient side पे नहीं अटेक करेगा चाह गाई अगर यह आर्थो पेरा पे अटेक नहीं करेगा तो guys कहां अटेक करेगा meta पे अटेक करेगा क्योंकि अगर आप देखिए तो इस meta पे कभी positive charge नहीं आया positive charge नहीं आया मतलब वहां पे कहीं न कहीं electron deficiency नहीं आई तो प्योर चार्ज पॉजिटिव आर्थो और पैरा पे है तो आर्थो और पैरा पे लेक्ट्रो फाइल नहीं अटेक करेगा कहां अटेक करेगा? मेटा पोजिशन पे तो इस वज़े से मेटा इसो मराया इसे समझे यानि आईज अब हम लोगों के पास दो तरह की क्लासिफिकेशन शागे है कौन-कौन से समझते हैं फिर इसी बात को नोट करते हैं पहला ग्रूप जो है अभी तक यहाँ पे NO2 है और पुराने वाले केस में ओयंच था दोनों को समझते हैं OH इलक्टरान डोनेटिंग गुरूप था बेंजीन रिंग में इलक्टरान डोनेट कर रहा था बिद्धा हल्प आप प्लस यम या प्लस आर एफेक्ट से फाइन NO2 गुरूप जो है वो गाईज बेंजीन रिंग से इलक्टरान विड्डरा कर रहा है with the help of minus M या minus R तो क्या समझ में आया एक conclusion निकाला हम लोगों ने दोनों बातों को समझ के कि जो भी group electron donating tendency के होंगे वो सभी electrofile को ortho and para position पे attack कराएंगे यानि electron donating group अगर benzene पे present होगा तो ortho and para isomer आएगा ortho and para product आएगा ओके लेकिन अगर को electron withdrawing group हो लेवल है electron withdrawing group हो लेवल है यानि benzene उन्हें से electron withdraw कर रहा हो तो वो metaproduct बनाएगा इतनी बात आप digest कीजिए पहले और इसे note कीजिए फिर इसी बात को हम लोग language में लिख लेते हैं के फाइन जो बाते अभी तक हम लोग समझ रहे थे उन्हीं बातों को एक साथ लिख दिया गया है एक एक करके पढ़ते हैं उसी को understand करते हैं सबसे परहे लिखा गया है आर्थोपैरा डारेक्टिव आर्थोपैरा डारेक्टिव क्या होता है Groups Groups which exert pushing effect in the benzee ring Pushing effect in the benzee ring are known as आर्थोपैरा डारेक्टर यह बात तुम समझ चुक है जो भी group benzee ring pushing effects हो करेंगे वो कौन से हूंगे आर्थोसि पैरा डारेक्ट रहें इसी बात को दूसरी तरीके के बूला गया all electron donating groups are electron donating groups are OP directors and also called activating groups ध्यान दीजियेगा जो electron donating group होते हैं या electron pushing effect वाले group होते हैं उन्हें क्या पढ़ते हैं activating groups fine Metadirective क्या होते हैं? Groups which exert withdrawing effect in the benzene ring Withdrawing effect in the benzene ring known as metadirector Fine All electron withdrawing groups metadirector also called deactivating groups जितने भी withdrawing groups होंगे, electron withdrawing groups होंगे वो सम metadirective होंगे और उन्हें deactivating groups भी कहते हैं Except halogens, ध्यान देना है Except halogens, इसका मतलब क्या? Halogens को छोड़ कर Halogens BR क्या होते हैं? Deactivating होते हैं कौन सा deactivating? Minus I Third point बोला गया, fluorine, chlorine, bromine, iodine are partially deactivating groups But orthopara directive ये बात important है लोग गलती करते हैं इस बात में ध्यान देना ये बात important इसलिए है क्योंकि लोगों को लगता है इसका withdrawing effect है, minus I effect But in case of halogen Inductive effect जो है, वो mesomeric effect के respect में slow down हो जाता है यहाँ पे inductive effect से over dominant है, mesomeric effect Fine, थोड़ा ही होता है, लेकिन होता है तो ये तीन बातें जो हम लोगों ने पिछले कुछ examples में समझा था उसको हम लोगों ने यहाँ note कर लिया है इसे आप note कर लिजिए उसके बाद हम लोग कुछ examples के साथ समझते हैं Okay guys, हम लोगों ने एक छोटा सा table बना लिया है, किस तरीके से Activating groups and Deactivating groups वैसे फार्नली आपको पहले से से पता है Activating groups मैं याद दिलाओं अगर तो मैं GOC first में आपको लेके जाओंगा SM या plus R, minus R आपको जब मैं सिखा रहा था तो मैंने वहाँ पर आपको बताया था क्या बताया था वहाँ पर? जिस group के पास, जिस free valency item के पास loan pair होंगे, वो group plus M effect तो करेगा देखिए, जितने plus M effect वाले group हैं जितने plus M effect वाले group हैं वो सब क्या Activating group हैं इवेंचोली अगर कोई plus I effect का group भी है plus I effect मतब कोई अलकिल group भी है तो वो भी Activating group होगा, ठीक है? देखिवेटिग में वही जिलेट्रोन विड्ड्राइंग हो यानि माइनस YM और माइनस I लगाता हो नाइट्रो, साइनाइड, CWOS, SO3H, CHO, Ketone, Ester, Amide, Acid Halide ट्राइफ्लोरो मेथेन, अमूनियम आयन, यह सब जो हम लोगो ने लिखा यह Deactivating groups है यानि जगर यह सारे group बेंजीन पे कहीं भी लगे है तो यह Electrofile को Artho and Pera position पे substitute होंगी तो इसे आप note कर लीजे, उसके बाद कुछ examples को हम लोग समझते है यह Activating और Deactivating के reference में जो बात को समझ रहे थे उसी पे एक छोटा हमेने question लिखा Which of the following groups is an activating groups अब आपको option में तीन-तीन के पेर दिये गए है बोल रहा है कौन से option में activating groups है यह बात बोल रहा है तो activating group आपको समझ में आता है कौन से होंगे? जो electron donating group है जब चक कीजिया option में NH2 क्या है? NH2 आपको समझ में आ रहा है कि इसके पास transfer loan पेर है तो यह pushing effect तो करेगा activating group है obviously OH को भी देखा CHO भया नहीं है CHO deactivating group है तो बात ध्यान रखे तो यह option नहीं हो रहा है इसमें अगर आप देखे तो OH बिल्कुल NH2 बिल्कुल यह भी सो करेगा लेकिन फिर से वही NO2 नहीं सो करेगा ठीक है? CS3? हाँ भी है CS3 plus ISO करता है मतलब pushing effect सो करेगा तो finally यह activating होगा NH2 और OAS होता ही होता है तो finally यह वाला answer सही है क्योंकि इसमें तीनों के तीनों group जो है वो activating group है इसमें तीनों के तीनों भीया deactivating यहाँ आप देख लिए CWH को CN को और CHO को तो एक छोटा सा question activating groups और deactivating groups पे इस तरह के बनाए जा सकते है नोट कीजिए फिर reaction पे वापस आते हैं ओके गाईस हमने कुछ यहाँ पे monosubstituted benzene ले लिए है उसकी कुछ reactions मैंने लिख दी है और मैं चाहता हूँ corresponding product जानना चाहता हूँ तो अब हमें पता चल गया है कि monosubstituted benzene पे हमें उस group के according decision लेना पड़ता है कि electrofile किस position पे attack करेगा चलिए start करते हैं अब अगर आप देखें तो इस CS3 benzene पे CS3 लगा हूँ है obviously इसका नाम जानते हैं toluene है अब CS3 का effect बताएंगे आप toluene में CS3 का effect है बिल्कुर समय में आता CS3 plus effect दो करेगा यानि pushing effect दो कर रहा है तो यहाँ पर जो CL2 में CL plus electrofile बनेगा वो ortho and pyra position पे attack करेगा यारे दो आईसोमर यहाँ पे आएंगे कौन कौन से एक आर्थो क्लोरो टालूइन दूसरा पैरा क्लोरो टालूइन ठीक है आर्थो प्रोडक्ट आएगा आप नाम लिख सकते हैं आर्थो क्लोरो टालूइन मैं लिख देता हूँ आर्थो अब जराब दोसरे में देखिए दूसरे में क्या है यह फीनॉल है फीनॉल के केस में अगर आप देखिए तो अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा कि भीया ओएच अक्टिवेटिंग गुरूप है यानि यह आर्थो पैरा डारेक्टिव है यानि एनो टू को किस पोजीशन पर यह अटेक कराएगा आर्थो पे एंड दूसरा इसमर कहां अटेक करेगा इसका दूसरा प्रोड़क्ट पैरा पोजीशन यानि क्या बन जाएगा आर्थो नाइट्रो फीनॉल एंड पैरा नाइट्रो फीनॉल ठीख है यह बनेगा ज़रा इसमें देखिए तीसरे वाले में इसमें क्या है? छीच्च्चो कौन सा effect लगाता है? छीच्च्चो अगर आप देखेंगे तो इसके पास एक पाई-बांड है छीच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च एक ही product आएगा कौन सा? meta क्या हो जाएगा ये? meta-nitro-benzaldehyde chlorobenzene ये क्या है? benzaldehyde है chlorobenzene के case में क्या होगा? chlorobenzene chlorobenzene मतलब benzene पे halogen लगा है हम लोगों ने आखरी third point note में यही लिखा था कि halogen क्या होते है? partially deactivated but op director यानि यहाँ पे जो c l plus generate होगा वो artho and para position पे लगेगा chlorobenzene आर्थो पे लगे जाएगा और ये पेरा पे लगे जाएगा इसे पढ़ते हैं आर्थो डाई क्लोरो बेंजीन इसे पढ़ते हैं पेरा डाई क्लोरो बेंजीन अगर कोई IVAC से पढ़ना चाहता तो 1,2 डाई क्लोरो बेंजीन 1,4 डाई क्लोरो बेंजीन तो इस तरह से गाईज हम लोगों ने क्या देखा कि mono substituted benzene पे जो group लगा होता है वो decide करता है कि incoming elect profile किस position पे substitute होगा यानि आपको आपको directive पता होना जरूरी है directive अगर आप जानते हैं तो उसकी help से जैसा भी question अच्छे होंगे या फिर जैसे better अच्छे होंगे या बहुत जादा अच्छे होंगे जितना better question बन सकेगा या वो directive के according ही वो question खतम होगा यानि अगर आप अच्छे question को करना चाते हो तो आपको activating, deactivating groups के बारे में जानना जरूरी है जो की बहुत ही पुरानी घटनाओं के आधारित है ये, घटनाओं पे आधारित है बिल्कुल ये एक समय की बात है जो हम लोगोंने मेशर मेरे की effect शुरू किया था, वहाँ पे मैंने इसे बताया था तो उसे note कर लीजिए, finally तो आज का lecture guys हम लोग यहीं पे खतम करते हैं आप इसे पढ़ लीजिएगा पूरा directive क्या होता है, उसके बाद अगले lecture में इसी बात को हम लोग आगे बढ़ाएंगे अभी mono-substuted है, फिर dye-substuted benzene के बारे में बात करेंगे और इसके बहुत सारे applications अगली class में खतम करते हुए, कुछ question भी discuss करेंगे जो previous year exams में आएं Guys, अगर आपको वीडियो पसंद आता था, please like करें और अपने friend के साथ share करें If you have any doubt, please leave in the comment section, thanks for watching करेंगे